हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे बहुत टेस्टी रेसिपी है ये और बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। तो मैं बनाऊँगी आज व्रत के स्पेशल, जो सावन स्टार्ट हो चुके हैं तो सावन में इसे नहीं बनाया तो समझ लीजिए कुछ भी नहीं बनाया। तो जिसके लिए ले रहे हैं ना, ये आलू 500 ग्राम है। तो आप सोच रहे होंगे आलू से क्या बनाने वाली हूँ, तो बताती हूँ ना, हम भी बता रही हूँ। तो ये देखिए, तो आलू लिए हैं तो आलू को कर लेंगे कद्दूकस। अरे नहीं नहीं, नमकीन नहीं बनाऊंगी मैं, नमकीन कहाँ हम खाते हैं व्रत में। सो सारे आलू को हम इस तरह से कर लेंगे कद्दूकस और इसे अच्छे से हम धुलेंगे, तीन चार बार इसे हम अच्छे से धुल लेंगे। जिसमें फैट है ना उसे सारा निकालेंगे, जो मैला सा पानी दिखता है ना इसमें, वो हम इसे बिल्कुल भी निकाल लेंगे। तो तीन चार बार इसे वॉश करके लाते हैं हम, आपको दिखाते हैं फिर। और ये बारीक वाले से हमने किया है कद्दूकस, तो देख सकते हो सारे पानी इस तरह से निचुड़ गए हैं आलू के। और थोड़ा सा ऊपर से दबा देंगे ना तो ये बिल्कुल अच्छे से निकल जाएंगे। आप इसी तरह से कुछ छन्नी में डालिए ताकि अच्छे से पानी हमारा ये जो आलू का है ये निकल जाएगा, तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। और हमने रख दिया है 200 ग्राम दूध कढ़ाई में डाल के और इसमें डाल देंगे सारे आलू। आलू के लच्छे जो हैं अब हम इसमें डाल दिए हैं। अब इसे उलट पुलट करके दो तीन बार चला देंगे। तो फ्रेंड्स, हम आज बना रहे हैं, बता देती हूँ, आलू के हलवे। तो आलू का हलवा बनाने के लिए बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। तो इसे दो मिनट हम ढक के छोड़ देते हैं और दो मिनट बाद हम इसे देखते हैं। तो आप देखते हो बिल्कुल आलू हमारा तैयार हो चुका है, सॉफ्ट हो गए हैं। दूध जो अपने अंदर ही सॉफ्ट कर लिया। तो दूध में हम, आप पानी में भी पका सकते हो, बट दूध में पकाने से ये होता है जब हम हलवा बनाएंगे ना तो ये मावा का टेस्ट आएगा, आलू का बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो आप एक बार ज़रूर इस तरह से ट्राई कीजिएगा। आलू तो उबाल के भी बनता है, बट मैं उबाल के नहीं बना रही हूँ क्योंकि हमें मावा का टेस्ट देना है। तो इस तरह से मैं इसे और ठंडा करके इसे हम क्या करेंगे, पीस लेते हैं। तो ज़्यादा बारीक हमें बिल्कुल भी नहीं पीसना है, इसे हम थोड़ा सा दरदरी ही पीसेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल हमारा इस तरह से पीस के तैयार हो चुका है आलू का लच्छे जो थे। और हमने रख दिया है पैन और इसमें डाल देंगे दो ढाई चम्मच घी। तो दो ढाई चम्मच घी काफ़ी है इतने आलू के लिए। और इसे क्या करेंगे, हाई फ्लेम पे करके अच्छे से घी गरम करेंगे। फ्रेंड्स एक चीज़ और बताऊं, मतलब अच्छा इसमें पहले मैं डाल देती हूँ फिर बताती हूँ। तो पहले इसमें हम सारा बैटर जो बना के रखे आलू का ये ऐड कर देते हैं। ऐसे कंटिन्यू चलाते हुए हम बढ़िया से पकाएंगे। बिल्कुल इसे चलाने में हम लापरवाही नहीं करेंगे और इसे बहुत अच्छे से चलाएंगे। तो फ्रेंड्स ये कहने वाली थी मैं कि अगर आपके पास नॉन स्टिक कढ़ाई पैन है तो आप इसी में बनाइएगा। एल्युमिनियम में बहुत परेशानी हो सकती है आपको क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चिपकते हैं। तो ज़रूर नॉन स्टिक में ही कोशिश कीजिएगा। अगर एल्युमिनियम में आप बना रहे हो तो मैं कह रही हूँ कि बहुत ज़्यादा आप परेशान हो जाओगे, क्योंकि आप देख सकते हो नॉन स्टिक में भी इतना चिपकता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आलू जो है ना ये बहुत लजीज होते हैं।
स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तो साइड साइड से ये मतलब चिपकता है, जलता नहीं है, बट बहुत चिपकता है। तो अगर है नॉन स्टिक तो आप नॉन स्टिक में ही बनाइएगा। तो देख सकते हो बिल्कुल ये थोड़ा थोड़ा सूख रहा है और जो हमने घी ऐड किया ना तो बिल्कुल घी अब देखो ये छोड़ रहा है। ऐसा लग रहा है हमने और भी घी डाला, पर हमने और घी नहीं इसमें ऐड किया है, जो पहले डाले थे वही घी हमारा है इसमें, ठीक है। तो इस तरह से अच्छे से पकाइए, जब घी छोड़ने लग जाए बिल्कुल घी इसमें से सारा निकलने लगे तो समझ लीजिए कि इधर आलू हमारा पक चुका है। तो इसके इसी स्टेज पे हम अब डालेंगे दूध। तो थोड़ा थोड़ा करके इसे में दूध डालेंगे। ये 200 ग्राम दूध है और जो पहले हम डाले थे ना वो 200 ग्राम दूध था और 200 ग्राम ये दूध है और 50 ग्राम दूध में हमने भिगा के रखा है केसर। तो मतलब सारे दूध मिला के साढ़े चार सौ ग्राम दूध हम इसमें ऐड कर रहे हैं। ऑप्शनल है दूध, आप जितना चाहो और भी डाल सकते हो, बट इतने में इतना हमारा हो जाएगा तो और हम नहीं डालेंगे। तो आप देख सकते हो कि बहुत अच्छे से हमारा हलवा पक रहा है और दूध हम तीन बार में थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक ही बार में हमें नहीं डालना है। अच्छा, ऐसा करने से ना तो हलवा जब पकता रहता है तो इसमें एक सौंधापन आ जाता है, तो बहुत अच्छा टेस्टी लगता है। तो आप देख सकते हो तीन बार में हमने ये दूध ऐड कर दिया है, लेकिन अभी जो दूध हमने थोड़ा जैसे केसर वाला दूध बचा के रखा है वो भी हम ऐड करेंगे। तो चीनी, ये ची, तीन चम्मच चीनी हम ले रहे हैं, मतलब ग्राम से मैंने बताऊँ तो ये 40 ग्राम से 45 ग्राम चीनी है, इससे ज़्यादा ये नहीं है। चीनी हम कम ही ऐड कर रहे हैं और इसमें डाल देंगे केसर वाले दूध। ऑप्शनल है, अगर है तो डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, ये आपका हलवा ऐसे ही भी बन के टेस्ट वही रहेगा, इससे बिल्कुल भी टेस्ट नहीं बदलेगा, बस कलर बहुत प्यारा आ जाता है इससे। तो अगर है तो डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। अगर ये व्रत में नहीं खाना है आपको तो आप इसमें फूड कलर भी डाल सकते हो। और ये देखिए बिल्कुल ये डाल दिए दो चम्मच कोकोनट पाउडर, I mean नारियल के बुरादा, और थोड़ा थोड़ा सा ये काजू बादाम इसमें डाल रहे हैं। आधा चम्मच डालने हैं इलायची पाउडर। बस ड्राई फ्रूट आपका मन है तो डालिए, नहीं मन है तो कोई बात नहीं, आपका हलवा ऐसे ही बन जाएगा। तो देख सकते हो चलाते हुए इस तरह कंटिन्यू। और आप ये एक चीज़ मैं बताऊँ, देखिए पैन में कितना ज़्यादा ये चिपक रहा है। तो धीरे धीरे करके मध्यम आंच पे हम पकाएंगे इसे। तो ये थोड़ा सा घी जो कटोरी में बचा हुआ था ना, इसे भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। और इसे हम ऐड करते ही इस तरह चलाएंगे तो जो किनारे वगैरह लगा हुआ है ये सारा छोड़ देगा इसमें। तो ये बहुत अच्छे से हमारा हलवा पक के तैयार हो गया है फ्रेंड्स। और आप देख सकते हो बिल्कुल सारे हलवे जो हैं एक किनारे आ गए हैं, मतलब एक में आ गए हैं। तो इसी स्टेज पे आप समझ लीजिए कि हलवा हमारा बिल्कुल तैयार है। जब पैन में ये डांस डांस करने लगे, इस तरह से घूमने लग जाए पैन में, तब हमारा हलवा बिल्कुल तैयार हो चु हो चुका होता है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल ये हो चुका है और मतलब इसमें कोई कमी नहीं रह गया है।
उलट पुलट करके जब हम इसे चलाते हैं तो आइडिया लग जाता है कि हाँ ये हो चुका होगा। और ये देखिए बिल्कुल हमारा हलवा बन के तैयार है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कर देती हूँ इसकी प्लेटिंग तो आप कैसे भी प्लेटिंग करिए, किसी से भी सजाइए, अच्छे लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थोड़ा सा काजू बादाम से इसे हम सजा देंगे, ऊपर से दो चार मुनक्का भी ऐड कर देते हैं। आपके पास कुछ भी जो भी है ड्राई फ्रूट उससे आप सजा सकते हो। तो देखिए हलवा बन के तैयार है। इतने देर बने रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।